जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों 2021 आर्मी स्पेशल बैच इस समय हमारे चैनल पर कंटिन्यू है और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टॉप 15 जनरल साइंस यानी कि सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस, जो कि आपके आर्मी जीडी, क्लर्क, टेक्निकल और आपके नर्सिंग असिस्टेंट के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा आज का, ट्रेकोमा नामक बीमारी से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए, ट्रेकोमा नामक बीमारी से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी, आंख। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और आपका जो नवंबर 2020 में आपका जो आर्मी का रिटन एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है option A, vitamin B twelve, vitamin B twelve. ठीक है, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि आप इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस देखेंगे ये पिछली किसी न किसी जो आर्मी का रिटन एग्जाम है उसमें ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन के लिए ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, अस्थि से अस्थि के जोड़ को क्या कहते हैं? अस्थि से अस्थि के जोड़ को क्या कहते हैं? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, लिगामेंट्स। ठीक है, अस्थि से अस्थि के जोड़ को क्या कहते हैं? लिगामेंट्स। क्वेश्चन नंबर फोर है, रक्त समूह को, सॉरी दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है। ये क्वेश्चन है आपका, रक्त समूह की खोज किसने की थी? रक्त समूह की खोज किसने की थी? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर मैं पहले भी आपके लिए एक बार करा चुका हूं, तो अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता होगा। तो अगर आपको आंसर पता है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएँ। तो रक्त समूह की खोज की थी दोस्तों लैंडस्टीनर ने। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन डी, लैंडस्टीनर।
क्वेश्चन नंबर फाइव है और बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये आपके लिए। धान में खैरा रोग किसकी कमी के कारण होता है? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी जस्ता। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई क्या है? क्वेश्चन नंबर सिक्स का दोस्तों सही आंसर है आपका ऑप्शन बी कोशिका। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये पिछले आपके जो पेपर्स हुए हैं आर्मी के, उनके रिटन एग्जाम से ही लिए गए हैं। ठीक है, तो एक एक क्वेश्चन इसमें जो आपकी आर्मी के एग्जाम में आ चुके हैं वही क्वेश्चंस हैं इसमें। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन डी एंटोमोलॉजी। कीटें सॉरी कीटों के अध्ययन के लिए कहा जाता है एंटोमोलॉजी। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व क्या है? सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व क्या है? तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी चांदी। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका दोस्तों, निम्न में से कौन सी गैस फूलों का रंग उड़ा देती है? निम्न में से कौन सी गैस फूलों का रंग उड़ा देती है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है आपका option C chlorine. Question number दस है, डोलोमाइट निम्न में से किसका अयस्क है? डोलोमाइट निम्न में से किसका अयस्क है? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दस का ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ए और बी दोनों, कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों का ही डोलोमाइट जो है वो अयस्क है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें दोस्तों कि हमारे चैनल पर आपके लिए इंडियन आर्मी की जो रिटन एग्जाम होते हैं उनकी आपको डेली जीके, जीएस और रीजनिंग की वीडियोस मिलती रहती हैं। और इसके अलावा दोस्तों आपके लिए हमारे चैनल पर इंडियन आर्मी में पूरी इंडिया में कहीं पर भी वैकेंसीज निकलती हैं तो उसकी भी डिटेल आपको मिलती रहती है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का, सॉरी दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, टंगस्टन का संकेत क्या है? टंगस्टन का संकेत क्या है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर होगा ऑप्शन बी डब्ल्यू। ठीक है, टंगस्टन का जो संकेत होता है वो होता है डब्ल्यू।
क्वेश्चन नंबर बारह है, ग्रेफाइट विद्युत का डैश है। ग्रेफाइट विद्युत का क्या है? तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर है आपका ऑप्शन बी सुचालक। ग्रेफाइट जो है दोस्तों वो विद्युत का सुचालक होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें। और दोस्तों अगर आपका कोई दोस्त है जो कि आर्मी की तैयारी कर रहा है और 2021 में आर्मी में भर्ती होना चाहता है तो आप उसके लिए इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल के बारे में भी उसको ज़रूर बताएं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किसी पदार्थ का पीएच मान सात से कम हो तो वह पदार्थ होता है, ठीक है। किसी पदार्थ का पीएच मान अगर सात से कम है तो वह पदार्थ होता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सॉरी थर्टीन का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए अम्लीय, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्न में से क्या तीनों भौतिक अवस्थाओं, अब तीनों भौतिक अवस्थाएं कौन कौन सी हैं? ठोस, द्रव और गैस। तो निम्न में से कौन तीनों भौतिक अवस्थाओं में रह सकता है? तो यहाँ पर दोस्तों तीनों भौतिक अवस्थाओं में रह सकता है वो है जल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर है ऑप्शन बी जल। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, विद्युत बैटरी का आविष्कार किसने किया? विद्युत बैटरी का आविष्कार किसने किया? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी एलेसेंड्रो वोल्टा, ठीक है। एलेसेंड्रो वोल्टा ने जो है दोस्तों वो विद्युत बैटरी का आविष्कार किया था। तो ये थे दोस्तों फिफ्टीन क्वेश्चंस जो कि आर्मी के जो पिछले कुछ सालों के पेपर्स हैं उनमें से मैंने लिए थे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आपके। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। लेकिन दोस्तों वीडियो को समाप्त करने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।